हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सब? बढ़िया होंगे। आइए हम आज पढ़ते हैं स्पेशली termites के बारे में कि आखिरकार ये जो termite है वो है क्या, स्पेशली इसके social Organisation कैसे हैं, इसके डिस्क्रिप्शन में क्या पढ़ना है, इसकी Morphology क्या होती है एंड इसके Life Cycle के साथ साथ इसके body structures and control over prevention जो होंगे वो क्या क्या हैं, सबको डील करेंगे आज के इस क्लास में। तो बने रहिए वीडियो क्लास तक ताकि हम कंप्लीट करा पाएँ आपको पूरा डिटेल लेक्चर क्लास का हिंदी इंग्लिश मिक्स ये क्लास होगा, ताकि आपको टू the point सही तरीके से समझ में आए। तो चलते हैं आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले बता दें आपको इस ऐप के बारे में, अधिक से अधिक हमारा लर्निंग प्लेटफॉर्म ऐप आप बच्चों को बताइए ताकि वो मेरे से जुड़ पाएँ। अपने कोर्सेज डिफरेंट टाइप से जैसे आप कोर्स में इनरोल किए हैं, अलग-अलग स्टूडेंट्स भी इसमें कोर्स में इनरोल कर सकते हैं और आपको बेस्ट स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किया जाएगा। आपके पेपर के एक महीने पहले ही पूरा कंप्लीट कोर्स आपको दे दिया जाएगा। चलते हैं अगले इंट्रोडक्शन पार्ट्स में। आखिरकार जो हमारा termite है इसके एग्जाम्पल के साथ साथ देखेंगे और इसके इंट्रोडक्शन पहले देखते हैं कि आखिरकार इंट्रोडक्शन में हमको क्या पढ़ने पड़ेंगे, क्योंकि इंट्रोडक्शन ही सबसे बेस्ट पॉइंट्स होते हैं हमको देखने के लिए। अब यहाँ बात करें termites के बारे में कि termites जो होता है वो स्पेशली दीमक जो होता है वो सेलुलोज, क्या बोलता है स्टूडेंट, सेलुलोज ईटिंग इंसेक्ट होता है, यानी सेलुलोज को खाने वाला स्पेशली कीड़े होते हैं। ये ऐसे कीड़े होते हैं, ऐसे इंसेक्ट होते हैं जो सेलुलोज को क्या करते हैं, खाते हैं। स्पेशली इनकी बात किया जाए तो ये क्या करते हैं, हमारे पास इंफ्रा ऑर्डर, क्या इंफ्रा ऑर्डर, इनका क्या इंफ्रा ऑर्डर क्या है, इनका इंफ्रा ऑर्डर आइसो, क्या बोलते हैं इसको, आइसोपेट्रा, आइसोपेट्रा के अंतर्गत ये आते हैं। तो ध्यान देना इनका इंफ्रा ऑर्डर जो है आइसोपेट्रा है, आइसोपेट्रा के अंतर्गत ये अपने आप को शो करते हैं, ठीक। अब ध्यान देना इनमें यदि हम सोशल और सिस्टम की बात करें, क्या करें, सोशल सिस्टम की बात करें, जिनमें सोशल सिस्टम होता है वो सिमिलर होता है, ठीक, जबरदस्त मिलावट देखने को मिलता है कि इससे आंट यानी चींटी, क्या होगी ये हमारी चींटी होगी, लाल चींटी, काली चींटी जो भी हो, ठीक। और जो हनी बी यानी जो मधुमक्खियां होती हैं, मधुमक्खियों के और चींटियों में जैसे social Organisation होता है वैसे ही social Organisation इनके भी आ, कह सकते हो कि अंदर इनके जो स्पीसीज है उनके अंदर देखने के लिए मिल जाता है। यदि बात करें जो यहाँ पे आइसोपेट्रा की बात करता है, यानी जो ग्रीक वर्ड आइसोपेट्रा, इसका मतलब क्या है, सबसे पहले बात करें इसका मतलब है सीधे, कैसे सीधे, स्ट्रेट विंग पाए जाएंगे। कैसा है स्टूडेंट, दो ठो, यानी टू पेयर में, कैसे टू पेयर, वन पेयर नहीं टू पेयर, यानी चार स्ट्रेट विंग यानी पंखे पाए जाएंगे, ठीक, क्या होंगे, चार स्ट्रेट पंखे पाए जाएंगे। अब ये जो पंखे होती हैं, क्या ये जो पंखे होती हैं वो वर्ष में, क्या वर्ष में एक बार नया उगती है। कैसे, एक वर्ष में एक बार नया आएगी। आप समझो देखो बरसात के दिन आता है, देखो उनकी पंखे सब झड़ जाती हैं, फिर वो विलुप्त हो जाएगा, दूर चला जाएगा, फिर उसमें पंखे आ जाती है, यानी उनमें पंख जो होती है वर्ष भर आपको देखने के लिए मिल जाएगी। अब, अब आगे यहाँ पे बोलता है कि जो टर्मिट्स होता है, क्या जो टर्मिट्स होता है उनको हम लोग सफेद चींटी भी कह कहा जा सकता है। क्या सफेद चींटी भी टर्मिट्स को हम लोग बोलते हैं। तो स्पेशली जो termites है, देखो टर्मिट लोग बोलते हैं कभी कभी टर्माइट, ऐसे टर्माइट ही कहना चाहिए इनको। जो टर्माइट है वो स्पेशली इनको हम सफेद चींटी के नाम से जान सकते हैं। और ये कंफ्यूजन भी आज तक बना हुआ है। क्या ये आज तक कंफ्यूजन बना हुआ है कि जो सफेद चींटी होती है और जो हमारा दीमक होता है दोनों में अंतर क्या है, क्योंकि ऊपर से देखने में Morphology में उनके कोई भी डिफरेंट नहीं नजर आता, यानी दोनों की जो डिफरेंट होती है, मतलब डिफरेंट होता है वो लगभग लगभग एक ही जैसा होता है, सिमिलरिटीज काफी ज्यादा है, मतलब 90% सिमिलरिटीज होने की वजह से Morphology में हम दोनों के पहचान करने में सक्षम नहीं हो पाते हैं। लेकिन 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 हमारे जो रिसर्चर हैं, ढेर सारे जो शोधकर्ता होते हैं, जो रिसर्चर्स होते हैं, वो माइक्रोस्कोप की सहायता से, क्या माइक्रोस्कोप की सहायता से स्पेशली उनको नोटिस किए हैं, उनमें जितने भी अलग-अलग फीचर्स हैं किसके, जो हमारी चींटियां होती है और जो दीमक होते हैं, दोनों के फीचर्स को डिफरेंट किए हैं और दोनों के डिफरेंस को, दोनों के विशिष्ट विशेषताओं को देखा गया है। और इनके विशिष्ट विशेषताओं को देखते हुए, क्या इनके विशिष्ट विशेषताओं को देखते हुए लोग और साइंटिस्टों ने उन दोनों को अलग-अलग किया, लेकिन कब, जब उनको माइक्रोस्कोप से देखा गया तब की बात कर रहा है। अब ध्यान देना, जो हमारे पास दीमक होते हैं, क्या दीमक में बड़ी संख्या में प्रजातियां पाई जाती हैं, ऐसा नहीं कि एक दो पाई जाती हैं, बड़ी संख्या में प्रजातियां इंक्लूड हैं। बोलता है termite include a large number of species. मैं इंग्लिश यहाँ पे लिखा है, मैं हिंदी को उसके साथ एक्सप्लेन कर रहा हूं ताकि आपको क्लियर हो सके, दोनों बोर्ड के बच्चे हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों को समझ में आ सके, ठीक। तो यहाँ पे इनके अंदर लगभग लगभग कितने स्पीसीज, यहाँ पे 2750 स्पीसीज ये पहले था, लेकिन अब ये 3000 से पार चला गया है। कितने, 3000 से पार स्पीसीज, मतलब स्पेशल आप कर सकते हो कि 3 इतने, ठीक, 30,000 हो गया क्या, तीस हजार स्पीसीज, तीन, सॉरी, तीन हजार स्पीसीज अब तक देखे जा चुके हैं, ठीक। और ध्यान देना, ऐसा नहीं है कि जो 3000 स्पीसीज हैं वो कहाँ पाए जाएंगे, वो दुनिया भर में मिलते हैं, ऐसा नहीं एक जगह, दुनिया भर में मिलते हैं। खासकर जितने भी ट्रॉपिकल रीजन्स होते हैं, क्या ट्रॉपिकल रीजन होते हैं, यानी ट्रॉपिकल जंगलें होती हैं, ठीक, वर्षा वन यानी जहां पे पानियां मिलती हैं, पानी मिलेगा, रेन ऑफ फॉरेस्ट होती है, रेनी फॉरेस्ट जितने भी इलाके होते हैं वहां पे ये दीमक देखने के लिए मिल जाते हैं। बोलता है ना यहाँ पे, और रेन क्या बोलता है, रेन फॉरेस्ट ऑल राउंड मतलब ऑल अराउंड द वर्ल्ड, यानी जो वर्ष जंगलें होती हैं ट्रॉपिकल के, उष्णकटिबंधीय इसको बोलते हैं, उष्णकटिबंधीय इलाके हैं जंगलों के, वहां पे ये चींटियां सॉरी टर्मिट एंड termites देखने के लिए मिल जाएगा। ये लाइन आप याद रखेंगे कि termites कहाँ होगा और कैसे पाया जाएगा, ठीक, ये लाइन आप एकदम सही तरीके से याद रखेंगे। अब कहता है कि जो ये कीड़े होते हैं, क्या होते हैं ये कीड़े होते हैं, उनका जो ट्रांसपोर्टेशन होते हैं, कैसे ट्रांसपोर्टेशन जो होता है कीड़ों का बड़ा इजी होता है। कैसे बड़ा इजी होता है, यानी इन कहते हैं इन कीड़ों में जो परिवहन होता है वो बड़ा इजी होता है। क्यों? क्योंकि कभी कभी क्या करते हैं, उन्हीं लकड़ी के टुकड़े जैसे नाव की फर्नीचर, नाव की लकड़ी है, फर्नीचर है, शिपिंग बॉक्स होते हैं, आप जानेंगे ना, बड़ी बड़ी कार खरीदो या फिर कोई ऐसा कोई सामान खरीदो, अमेजॉन फ्लिपकार्ट वाले क्या करते हैं, लकड़ी के डब्बे में भिजवाते हैं, उनको शिपिंग बॉक्स कहते हैं। तो नाव का लकड़ी हो जाएगा, शिपिंग बॉक्स हो जाएगा, और क्या होगा, और क्या होगा, फर्नीचर्स होंगे, ठीक, और उनके अंदर लगे गत्ते होंगे, उनके अंदर वो लगे रहते हैं और एक स्थान से दूसरे स्थान में चले जाते हैं, ठीक, वो एक स्थान से दूसरे स्थान तक चले जाएंगे। अब ये कहता है क्या है, देखो शिपिंग केस की बात कर रहा है। अब यहाँ पे हमारे पास क्या मिलेगा कि जो हमारे पास जो termite है यानी दीमक जो है भैया, वो 120 मिलियन ईयर, यानी जो दीमक है वो 120 मिलियन ईयर से हमारे एटमॉस्फेयर में देखने के लिए मिल रहा है। अब बात करते हैं हम लोग डिस्ट्रीब्यूशंस की। किसकी बात करेंगे? डिस्ट्रीब्यूशंस की। जब डिस्ट्रीब्यूशंस की बात करते हैं तो जो हमारा termite है, दीमक है, ये स्पेशली हमारा फाउंड है, सभी कंट्री में देखने मिलता है। क्या? सभी कंट्री में मिलता है। लेकिन जो अंटार्कटिका होती है, क्या अंटार्कटिका महाद्वीप को छोड़कर, यानी जो ठंडे प्रदेश हैं, ठंडे प्रदेश को छोड़कर बाकी सब जगह देखने के लिए मिल जाएगा। तो अंटार्कटिका की बात करें, अंटार्कटिका में ये एब्सेंट होता है, वहां पे पाया नहीं जाएगा। तो भैया यहां से एमसीक्यू भी पूछा जा सकता है और यहां से आपको आईएमपी भी बनता है कि बताओ भैया वर्ल्ड वाइड हमारा termite यानी दीमक है, लेकिन, लेकिन ये किस जगह पे नहीं पाया जाता। तो आपको हर समय याद होना चाहिए कि ये जो हमारा अंटार्कटिका होता है वहां पे वो प्रद्वीप में नहीं मिलते। अब ध्यान देना, लेकिन इनकी डाइवर्सिटी की बात करें, बोलता है the diversity of termite species is lower in North America, यानी नॉर्थ अमेरिका एंड यूरोप जो होता है, क्या यूरोप एंड नॉर्थ अमेरिका होता है, वहां पे जो इसके स्पीसीज होते हैं वो लगभग 10 स्पीसीज मिलते हैं, 10 से 50 स्पीसीज केवल नॉर्थ में मिलेंगे। क्या मिलेंगे? नॉर्थ, यानी ये ऐसा इसका ये नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, तो नॉर्थ में केवल 10 से 50 स्पीसीज मिलते हैं और साउथ में 400 स्पीसीज आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। कितने जो हाई रेंज स्पीसीज हैं वो साउथ अमेरिका मिलते हैं, कहाँ पे 400 स्पीसीज देखने के लिए मिल जाते हैं। ये लाइन आप याद रहें कि जो यूरोप में, जो यूरोप है वहां पे 10 मिल रहा है, लेकिन जो उत्तरी अमेरिका वहां पे 50 मिल रहे हैं। क्या 50 ही मिल रहा है, 50 स्पीसीज है। लेकिन जो दक्षिणी अमेरिका है वहां पे आपको कितना 400 से ज्यादा स्पीसीज देखने के लिए मिल रहा है। कितना मिल रहा है? 400 से ज्यादा स्पीसीज देखने के लिए मिल रहा है। ये लाइन आप याद रखना। यहां पे अब क्या बोल रहा है, लगभग लगभग वर्तमान स्थिति में देखा जाए, इस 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 प्रेजेंट फीचर्स में नहीं, प्रेजेंट टाइम की बात किया जाए तो प्रेजेंट टाइम में इसलिए करंटली हम लोग इसके 3000 स्पीसीज को, यानी कितने 3000 स्पीसीज को क्लासीफाई किए हैं। कितने क्लासीफाई किए हैं? और अमीर अफ्रीका के अंदर, जो अफ्रीका है, अफ्रीका के अंदर 1000 स्पीसीज पाए गए हैं। क्या किए गए हैं? अफ्रीका के अंदर 1000 स्पीसीज पाए गए हैं। और ये ध्यान देना, ये सबसे जगह उस, सबसे ज्यादा उसी जगह मिलते हैं जहां पे बड़े-बड़े टीले होते हैं। आपने टीला देखा होगा, बालू के जो टीले होते हैं, मिट्टी के टीले होते हैं, बड़े-बड़े राजा महाराजा किले हैं, ठीक। वो ग-, कोई घर गिर रहा है वहां पे देखोगे तो बड़े-बड़े टीले आखिरकार इन्हीं के बने होते हैं, यानी प्रचुर मात्रा में ये टीलों में पाए जाते हैं। लेकिन बोलता है यहाँ पे लगभग लगभग 1.1 मिलियन एक्टिव termite, यानी सक्रिय जो 1.1 11 लाख, लगभग कितना 11 लाख जो एक्टिव termites होते हैं वो अकेले पाए जाते हैं। कहाँ? उत्तरी, क्या बोलते हैं इसको? इसको बोलते हैं उत्तरी क्रूगर, क्या? क्रूगर, उत्तरी क्रूगर नेशनल पार्क में, केवल अकेले उत्तरी क्रूगर नेशनल पार्क में ही 11 लाख एक्टिव यानी सक्रिय दीमक के टीले, कितने सक्रिय दीमक के टीले दिखाई देते हैं। बताओ 11 लाख टीले, 11 लाख स्पीसीज नहीं, सॉरी 11 लाख termite नहीं, स्पेशली उसके टीले, बड़े बड़े टीले। कैसे? ऐसे उनका घर बना होता है ना, इसके इधर से इधर से निकलते हुए आएंगे, ऐसे देखो छोटे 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 मिट्टियों में घर बने होते हैं, उन्हीं को टीले बोल रहा है, ठीक। अब हम लोग बात करते हैं डिस्क्रिप्शन के बारे में। भैया डिस्क्रिप्शन में क्या देखा जाए, डिस्क्रिप्शन में इनको ये बड़ा बेसिक चीजें देखने मिलते हैं। भैया ये आम तौर पे देखा जाए जो इनकी आम जिंदगी होती है, आम जिंदगी में कैसे होते हैं भैया, काफी छोटे होते हैं, छोटे मोटे होते हैं। यदि मेजर करने की बात करें तो ये 4 से कैसे, यदि इनकी मेजरमेंट किया जाए, कैसा इनका मेजरमेंट किया जाए तो कितने पाए जाएंगे यहाँ पे, 4 से लेकर 4 टू यहाँ पे 50, 4 टू 50 एम एम होंगे। कितने? 4 टू 50 एम एम में ये पाए जाते हैं। लेकिन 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 अभी जाना नहीं, यदि इंच में मेजर करना होगा तो इंच में कर लेना, आपको कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जो सबसे लार्जेस्ट स्पीसीज होती है, कैसी सबसे जो लार्जेस्ट स्पीसीज होती है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, जिसको बड़ी प्रजातियां, मतलब सारी सभी के सभी जो दीमक होते हैं, क्या सभी के सभी जो दीमक होते हैं उनमें जो सबसे बड़ी दीमक होती है वो हमारी कौन होती है, वो रानी मक्खी होती है। कौन होती है? रानी मक्खी होती है भैया। कौन, उनका स्पीसीज का नाम क्या है, इनका स्पीसीज का नाम है, इसको बोलते हैं माइक्रो, क्या बोलते हैं इसको, इसको बोलते हैं मैक्रो टर्मेट, क्या टर्मिस, तो माइक्रो जो टर्मिस है, माइक्रोटर्मिस बेलिकोकस, तो माइक्रोटर्मिस बेलिकोकस याद रखना, क्या माइक्रोटर्मिस बेलिकोकस जो है वो सबसे बड़ी स्पीसीज होती है और ये सबकी रानी मैया होती है। क्या होती है? रानी होती है। तो एक तो इंपॉर्टेंट ये भी बन जाएगा, यहां से क्या बनेगा इंपॉर्टेंट ये कर लेना, यहां से याद रखना भैया आईएमपी है। क्या यदि इनकी मेजरिंग करते हैं तो ये कितने होंगे, 10 सेंटीमीटर के हो सकते हैं। कितने हो सकते हैं? 10 सेंटीमीटर के ये हो सकते हैं, ठीक। और इनकी इंच में देखा जाए 4 इंच का, मतलब यहां से यहां तक इनका जो लेंथ होगा वो कितना होगा, 4 इंच होंगे। कितने होंगे? 4 इंच दिखाई देंगे। तो याद रखना सबसे ज्यादा कौन, क्यून जो रानी होती है वो सबसे बड़ी होती है। इसका नाम क्या था? माइक्रो टर्मोस, इसको बोलते हैं टर्मेस, टर्मेस मिली, सॉरी क्या बोला, माइक्रोटर्मिस, क्या माइक्रोटर्मिस, और यहाँ पे बेलिकोकस, ठीक। आगे यदि बात करें अदर फॉर्म में, जो अदर हमारे स्पीसीज होते हैं, अन्य विशाल जो दीमक होते हैं वो अब विलुप्त हो चुके हैं। क्या विलुप्त हो चुके हैं? जो बड़े-बड़े और दीमक होते थे लेकिन वो कैसे हो गए, वो विलुप्त हो चुके, ग्रैंड termite यानी विलुप्त हो चुके हैं। लेकिन उनमें कौन-कौन से कुछ स्पीसीज हमारे पास सामने दिखती हैं, उस स्पीसीज में सबसे बेस्ट है जिसको बोलते हैं ग्राट मेस। क्या बोलते हैं इसको? ग्राट मेस। ग्राट मेस जो हमारा स्पीसीज था वो सबसे ज्यादा विशाल हुआ करता था। ग्राट मेस हो गया, और उसी के साथ साथ क्या हो जाएगा, ग्राट मेस के साथ साथ उसके साथ साथ उसको बोलते हैं स्टियाई, स्टियाइरेंसिस। तो स्टियाइरेंसिस इसका हो जाएगा बेस्ट एग्जांपल। एंड हमारे पास था आस्टिया में, में स्पेशली क्या मिलता था, आस्टिया में म्यू बोलते थे। क्या आस्टिया में जो पाया जाता है उसको बोलते थे मियोसीन के दौरान, यानी आस्टिया में मियोसीन के दौरान ये बड़े बड़े, आस्टिया में मियोसीन के दौरान ये बड़े बड़े लोग पाए जाते थे, ठीक। और ये छह कितना यहाँ 76 मिलीमीटर के, क्या 76 मिलीमीटर के आसपास इनके पंखे थे, यानी 3 इंच के तो इनके पंख होते थे, विंग होती थी, यानी जो पापा के नहीं, उड़ने वाले होते थे, यानी उड़ने वाले जो लोग होते थे, यानी 3 इंच की तो इनके पंखे होती थी। आज 3 इंच की हमारी क्या होना है, रानी मक्खी 4 इंच की पाई जा रही है, लेकिन उस समय 3 इंच के क्या थे, पंखे थे, केवल पंखे थे। इस चीज को ध्यान देना। अब बात खत्म, आगे बढ़ते हैं। अगले नंबर पे ये आपको दिख रहा होगा पिक्चर, क्या दिख रहा है, पिक्चर। अब हम पढ़ेंगे Life Cycle. क्या पढ़ेंगे, Life Cycle. तो भैया एक नजर इन Life Cycle पे डाल दिया जाए, उसके बाद हम चलेंगे आगे।
ठीक, सबसे पहले कहाँ से स्टार्ट करें हम लोग? आ, हम लोग बात करते हैं यहाँ से, कहाँ से बात किया जाए भाई? हाँ, इसी जगह से बात किया जाए। ठीक, यहाँ से हमारे पास जितने भी नॉर्मल स्टेज में हैं, ठीक, ये क्या करेगा, आगे स्वार्मिंग करेगा, ऊपर की ओर जाता रहेगा, उसके बाद कॉलोनी बनाएगा। इनके जो दोनों पंखे दिखाई दे रही हैं, कॉलोनी के फॉर्म में रहेंगे। क्या करेंगे, रहेंगे। कौन कौन रहेंगे भैया? यहाँ किंग है, ये राजा है, ये क्या है, रानी है। राजा के साथ रानी रहेगा तो क्या बनेंगे, अंडे बनेंगे। क्या बनेंगे, अंडे बनेंगे। अंडे से क्या बनेगा, लार्वा बनेगा। लार्वा से फिर वो धीरे धीरे क्या होगा, उनका धीरे धीरे क्या होगा, मॉर्फिज्म देखा जाएगा। और यहाँ पे लिम्फ का फॉर्मेशन होगा और मॉर्फिज्म होगा। मॉर्फिज्म से यहाँ दो टाइप के एनिमल बनेंगे, मतलब दो टाइप के termites बनेंगे। एक हमारा सोल्डर होगा, ये क्या करेगा, ये स्पेशली सुरक्षा करता है, और जो वर्कर होगा वो खाना वाना बनाएगा, और जो लिम्फ होता है वो आगे चल के स्पेशली फिर वो आंट के फॉर्मेशन के यानी न्यू एडल्ट termites का फॉर्मेशन करेगा। इनके बारे में हम डिटेल करेंगे, लेकिन आगे यहाँ बात करते हैं Life Cycle. क्या बात करते हैं, Life Cycle. ये पीले पीले अंडे दिखाई दे रहे हैं ना, क्या ये पीले पीले अंडे दिखाई दे रहे हैं ना, ये पीले पीले अंडे उसी के हैं। किसके, स्पेशली termite की बात कर रहा है। ठीक, तो देखो अंडों को देख ही लेते हैं भैया। तो Life Cycle में स्टेज फर्स्ट डील करना। सबसे पहले क्या बनेगा, अंडा बनेगा। क्या बनेगा, सबसे पहले क्या बनेगा, अंडा बनेगा। इसलिए हम किसको देखेंगे, इग एज को देखेंगे। कैसे देखेंगे, इग यहाँ पे स्टेज को देखेंगे। भैया इग कैसा होता है, आफ्टर फर्टिलाइजेशन, यानी निषेचन के बाद की बात कर रहा है। क्या, निषेचन के बाद की बात कर रहा है। जो मादा दीमक होती है यानी फीमेल दीमक जो होती है, यानी यहाँ पे after fertilization the female termite lay her egg in the jelly like, यहाँ पे क्या है, liquid that hold the egg together. यानी भैया जो अंडा होगा, अंडे के आसपास, यानी अंडा एक अंडा ये है, एक अंडा ये है, इसके बीच क्या पाया जाएगा, एक जेल लाइक मटेरियल होगा। यानी क्या होगा, एक अंडा यहाँ है, एक अंडा यहाँ है, तो इनके बीच एक मटेरियल होता है। इस मटेरियल को हम लोग क्या बोलते हैं, जेली लाइक लिक्विड होता है। क्या होता है, जेली लाइक तरल पदार्थ होता है, जो सारे सारे अंडे को एक पास रखने में क्या करता है, मदद करता है। कब, फर्टिलाइजेशन के बाद। कौन करेगा, फीमेल। तो फीमेल जो दीमक होती है वो फर्टिलाइजेशन के बाद यानी कि जो अंडे बनते हैं, ठीक, अपने अंडे को वो तरल पदार्थ के साथ बाहर देती है और वो अंडे के एक साथ वो आपस में रखी रही होती है। अब बात करते हैं जो फीमेल, अ, दीमक होती है, क्या फीमेल जो दीमक होती है वन डेज, लगभग एक दिन में तीस हजार अंडे देती हैं। भैया नोट करना, एक दिन में तीस हजार अंडे देती है। अभी हम इसके पहले किसको पढ़े थे, इसके पहले हम केवल एक ही लोग को पढ़े थे। कौन था, वो था स्केरिस, जो एक दिन में दो हजार अंडे देती थी, लेकिन ये तीस हजार अंडे देती है। यानी ये अभी तक तो हमको जहां तक मिलता है सबसे ज्यादा अंडे यही देती है।
एक दिन में तीस हजार अंडे दे रही है। भाई साहब इतना विशाल जनसंख्या खड़ा करेगी, क्या बताया जाए। ठीक, तीस हजार अंडे, एक दो अंडे तो काम चली जाएगा। मुर्गी एक देती है, वो भी तीस तीस हजार देती तो क्या बात होता, कितने अंडे होते, सस्ता होता ना। हम लोग खाते नहीं वैसे कभी कभी। ठीक, अब ये चीज ध्यान देना है, जो हमारे दीमक होते हैं, कैसे जो हमारे termite एग होते हैं वो काफी स्मॉल होते हैं, व्हाइट कलर के होते हैं। एंड यहाँ पे यदि देखा जाए व्हाइट कलर के तो होंगे, लेकिन हम लोग इनको नोटिस करें तो हमारे जो छोटे अखियां होते हैं ना, प्यारी प्यारी, ये जो अखियां हैं, इन अखियों से हम लोग इसको देख सकते हैं। यानी प्यारी प्यारे जो अखियां आपको भगवान जी दी हैं, उन अखियों से आप इसको दी है, देखा जा सकता है किसके, दीमक के अंडे को। अब बात करते हैं, ये स्टेज नंबर वन हुआ। अब बात करते हैं स्टेज नंबर टू, जिसको हम लोग बोलते हैं निम्फ स्टेज। हिंदी में इसको बोलते हैं अप्सरा। क्या बोलते हैं इसको? इसको हिंदी में, हमको हिंदी बढ़ा जाए, हिंदी बड़ा अजीब लगता है, अप्सरा, अप्सरा स्टेज, अप्सरा अवस्था। ठीक, तो भैया देखो अप्सरा मतलब रंग परिवर्तन, ये बदलता रहेगा। क्या ऐसे बदल रहा है पहले देखो, बोल रहा है कि यहाँ पे स्टेज टू, स्टेज टू आया, यानी अवस्था दो। अवस्था दो में देना है कि जो लार्वा होते हैं, क्या जो लार्वा होते हैं वो अपेयर टू बी पॉली, यानी कैसे होते हैं, ये पीले कलर के हो जाते हैं। कैसे? पीले कलर के हो जाते हैं और पीले के साथ साथ व्हाइट हो जाएंगे, पीले व्हाइट दिखाते हैं। एंड इनमें पतला सा, क्या पतला सा आपको क्या मिलेगा, इसको बोलते हैं एक्सोस्केलेटन, यानी पतला सा एक्सोस्केलेटन उनके बॉडी पे क्या होगा, दिखना प्रतीत हो जाएगा। और ये स्पेशली जो निम्फ्स होते हैं, क्या निम्फ होते हैं, उनके ऊपर अंटीना आ जाएगा। क्या होगा, अंटीना आ जाएगा। कितना अंटीना, छह, मतलब अंटीना आ जाएगा। और उसके साथ साथ सिक्स फंक्शनल लेग, यानी चार ठो, सॉरी छह, यानी तीन पेयर पैर भी आ जाएंगे। कितने, यहाँ पे आपको पेयर, आपको पैर भी दिखाने लगेंगे ड्यूरिंग this stage, यानी ड्यूरिंग this stage, यानी इस अवस्था में उसके अंटीने भी हो जाएंगे और उनके अंदर छह ठो पैर भी आ जाएगा, तीन पेयर पैर भी आ जाएगा। और हमारा जो निम्फ होता है वो स्पेशली डेवलप बाय मॉल्टनिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मॉल्टनिंग बोलते हैं, यानी परिपक्व होगा और परिपक्व होने के साथ वहां पे मेल्टिंग द्वारा विकसित हो जाएगा। कैसा, मेल्टिंग द्वारा डेवलप हो जाएगा, यानी मेल्टिंग इनके अंदर होगा, यानी मॉल्टिंग बोलते हैं इसको, मॉल्टिंग होगा। और ये आपके इंस्टॉर स्टेज the the mature, यानी इस स्टेज के स्टेज के बाद वो धीरे धीरे मैच्योर होने लगेगा। ये लाइन आप याद रखना, क्या इस स्टेज के बाद वो धीरे धीरे क्या होगा, यहाँ पे डेवलप हो जाएगा। हम देखते हैं ड्यूरिंग, यानी जब हमारे पास मॉल्टिंग होगा तो क्या होगा। जब हमारे पास मॉल्टिंग होता है निम्फ का तो termite remove this outer scale, यानी जो आउटर स्किल होगा उसके ऊपर, जैसे ये मेरी, जो समझ लेते हैं कि क्या टी शर्ट है, ये मेरी एक्सोस्केलेटन है, ठीक, वैसे मेरे अंदर तो इंडोस्केलेटन है सारे, तो एक्सोस्केलेटन के रूप में ये, तो ये क्या करेगा, उसको निकाल के बाहर छोड़ देगा। यानी जब इनके अंदर मोल्टिंग के दौरान जो निम्फ दीमक होता है उसकी जो बाहरी त्वचा होती है वो पूरी तरीके से क्या होती है, हट जाती है। और हट जाती है जब, तो क्योंकि ये बहुत तंग हो जाते हैं, मतलब उससे परेशान हो जाते हैं, चल नहीं पाते, चलने फिरने में काफ़ी दिक्कत होता है। और इनको ख़त्म होने के लिए जो हमारा हार्मोनल सिस्टम होता है निम्फ के अंदर, हार्मोनल सिस्टम लिम्फ के अंदर वाला सही तरीके से काम करने लगता है। क्या काम करने लगता है? अब हार्मोनल सिस्टम ही आगे चल के डेवलप करता है कि इस स्पीसीज को, यानी जो निम्फ है इसको किधर डालना है, मेल बनेगा कि फीमेल बनेगा, ये निम्फ ही बताता है। ये चीज आप ध्यान रखना। अब हमारे पास क्या होता है, जो निम्फ होती है वो termite यानी डेवलप होगी, ठीक, विगर एंड डेवलप्ड यानी बड़ी होकर विकसित होकर निकलती है बाहर। और यह जो दीमक होता है वो यौन रूप से, क्या यौन रूप से परिपक्व होने, मतलब सेक्सुअलिटी के साथ साथ सेक्सुअलिटी रीजन को परिपक्व होने के साथ साथ ये कई स्टेज से गुजरता है। मतलब जैसे अभी आपको शादी करनी है, ऐसे कैसे कर लोगे, पहले पढ़ोगे एल के जी, यू के जी, एक दो तीन चार पाँच ऐसे पढ़ोगे, फिर हाई स्कूल, इंटर, ग्रेजुएशन, फिर ऐसे कुछ लोग ग्रेजुएशन में कर लेते हैं बोल बाल के ऐसे, फिर उसके बाद मास्टर डिग्री, उसके बाद पीएचडी, नौकरी मिल जाएगी तब करेंगे। यानी आपको शादी करने के लिए तो कई स्टेज से क्या होगा, गुजरना होगा। क्या करना पड़ेगा, कई स्टेज से गुजरना पड़ता है, ठीक। और ये जो स्टेज होता है, बोलता है ना सेक्सुअल मैच्योरिटी, यानी सेक्सुअल मैच्योरिटी के लिए जो इंसेक्ट होते हैं उनको कई स्टेज से गुजरना पड़ता है। अब ध्यान देना, ये जो संख्या होती है, जो स्टेज होता है, वो अलग-अलग स्पीसीज में अलग-अलग होती है। ये जान मैं देख, जो हमारे पास इंस्टार बोलते हैं, इंस्टार स्टेज, क्या इंस्टार जो स्टेज होता है वो वेरियस बोलता है, the number of star stage various depending on the species of termite. यानी जो termites के इस अलग-अलग स्पीज हो, स्पीसीज होते हैं उनके अंदर, ठीक, अलग-अलग वेरियस टाइप के इंस्टार स्टेज देखे जा सकते हैं। इंस्टार स्टेज क्या है, आपसे ये भी पूछ सकता है कि इंस्टार स्टेज क्या है स्टूडेंट, तो आप बताना कि जो हमारा termites होता है उनको अपने सेक्सुअल मैच्योरिटी तक पहुंचने के लिए जो बार-बार अवस्था परिवर्तन करनी पड़ती है, उस परिवर्तन को हम लोग क्या बोलते हैं, सेक्सुअल, अ, मैच्योरिटी बोलते हैं, यानी, अ, सॉरी, अनस्टार, इंस्टार स्टेज बोलते हैं। जैसे अलग-अलग कास्ट हैं, अलग-अलग कास्ट में भी जैसे हिंदू हैं, मुस्लिम, अच्छा, हिंदू मुस्लिम है, हम हिंदू को ले लें तो हिंदू में अलग-अलग जैसे होते हैं, कुछ लोग कम पढ़ते हैं कुछ कास्ट में जो कम पढ़ते हैं, कुछ कास्ट में लोग ज़्यादा पढ़ते हैं, कुछ कास्ट में और ये नहीं किए तो शादी हुब्ब नहीं करेगा। तो मैच्योरिटी मतलब शादी से नहीं है, मतलब मैच्योरिटी से ये लिया गया कि इनके अंदर मैं एग्जाम्पल जस्ट लाइक बता रहा हूँ। ओके, आपको ये क्लियर हुआ? अब तो बढ़िया वाला एग्जाम्पल आ गया आपके सामने भाई साहब। आओ देखते थे Life Cycle. ये आपको पूरा पूरा मधुमक्खियां दिखाई दे रही हैं। सबसे पहले आपको क्या दिखाई दे रहा होगा, ठीक, हमको ना देखो इसको देखो, ठीक, Life Cycle क्या देखना है, Life Cycle कहाँ से स्टार्ट किया जाए। हम बात करते हैं सबसे पहले अंडे से। हमने बात किया था अंडे से ही, अब भी हम भी बात करेंगे अंडे से। भैया अंडा बनेगा, पीले कलर का होगा, हमने देखा था, इनको नग्न आंखों से देख सकते हैं कितना अंडा होगा। एक दिन में जो क्यून होगी वो कितनी अंडे देगी, यहाँ पे तीस हजार अंडे देगी। कितने देगी, तीस हजार अंडे देगी। इस तीस हजार अंडे के ऊपर क्या होता है, पीले कलर का एक्सोस्केलेटन होता है जो बाद में निकल जाता है। निकलने के बाद क्या बनेगा, ये लार्वा बनता है। क्या बनता है, लार्वा बनता है। लार्वा बन के ऊपर की ओर चला जाएगा। क्या बनेगा, लार्वा बनेगा पहले। जब ये लार्वा बनता है तो स्पेशली इससे क्या बनता है, लिम्फ का फॉर्मेशन होता है। क्या होता है, लिम्फ का सप्लीमेंट्री रिप्रोडक्टिव, इनका फिर से सप्लीमेंट्री आधा रिप्रोडक्शन फिर होगा। यहां से मेल बनेगा और फीमेल बनेगा, यानी कह सकते हो यहाँ पे ऑर्गन का ये कब बनेगा, लार्वा के अंदर हार्मोनल, क्या बोलते हैं इसको, हार्मोनल चेंजिंग होंगे, उसके बाद इनका फॉर्मेशन होगा। उसके बाद इस लार्वा से तीन स्टेज बनेंगे, वर्कर बन जाएगा, यहाँ पे शोल्डर, ठीक, शोल्डर बनते हैं एंड हमारे पास निम्फ बनेंगे। इनसे तीनों बनते हैं जो ये दोनों तो अपने काम पे लग जाते हैं, वर्कर अपना काम करेगा, सोल्डर अपना सुरक्षा करने लगता है, लेकिन जो निम्फ का अभी पेट नहीं भरता, ये और काम करेगा। ये क्या करता है, ये अब यहाँ पे रिप्रोडक्टिव स्टेज में चला जाएगा, ढेर सारे सेक्सुअल मैच्योरिटी की तरफ बढ़ेगा, अलग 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 स्टेज से गुजरेगा। जब अलग अलग स्टेज से गुजरता है, गुजरने के बाद ये अब रिप्रोडक्टिव यहाँ पे आफ्टर लेस दे विंग, यानी जो इसकी पंखे होती हैं वहां पे वो होती हैं, लेकिन जब ये रिप्रोडक्ट पूरी तरीके से परिपक्व हो जाएगा तो इसका जो पूरा कह सकते हो पंखे होती हैं वो खत्म हो जाएंगी। क्या होंगे, पंखे पूरा विलुप्त हो जाएगा और यहां से ये टू पार्ट में डिजाइन हो जाएगा, यानी किंग बन जाएगा और यहाँ हमारी क्यून बन जाती है। कब बनेगी, इनके अंदर हार्मोनल चेंजिंग होगा तब। उसके बाद हमारी दूसरी स्पीसीज मिलती है, सबसे लार्जेस्ट होती है, और फिर ये बच्चे देगी और ऐसा पूरा साइकिल इनका चलता रहेगा। तो सबके बारे में जानते रहना, ठीक। जिसको भी स्क्रीनशॉट करना है जल्दी से, भैया बहन जो भी लगते हो, ठीक, भैया बहन चाचा चाची जो भी हो, फुआ फूफी जो भी हो, आप लोग स्क्रीनशॉट इसको कर लो। हो गया। अब चलते हैं आगे, आगे बढ़ेंगे। यहाँ पे बात करेंगे एडल्ट स्टेज की। कैसी, एडल्ट स्टेज की बात करेंगे पॉइंट नंबर थर्ड की। कैसी, पॉइंट नंबर थर्ड की। देखो टाइम जा रहा है लेकिन पॉइंट तो आपको क्लियर आज हो ही जाएगा, कोई डाउट नहीं बचेगा। इस नंबर थर्ड में बात करते हैं, यहाँ पे ये देना है जब दीमक हमारा वयस्क अवस्था में पहुंच जाता है, क्या दीमक वयस्क अवस्था में जब पहुंच जाता है तो ये बड़े बड़े कॉलोनी बना लेता है। क्या, जब बच्चा बड़ा जाता है तो उसके फ्रेंड सर्किल, उसके बॉयफ्रेंड मतलब समझ जाओ, उसके ढेर सारे दोस्त यार सब बन जाते हैं। तो वैसे ही जब दीमक हमारा एडल्ट स्टेज में जाता है तो स्पेशली क्या बनाएगा, ये बड़ी-बड़ी कॉलोनियों में रहने लगता है, कॉलोनी बना लेता है। और जैसे ही कॉलोनी बनाता है वहां पे अलग-अलग सिस्टम में कास्ट में डिवाइड हो जाता है। जैसे अभी छोटा बच्चा उसको क्या पता है कि हम हिंदू हैं कि मुस्लिम हैं, अभी छोटा बच्चा उसको क्या पता है कि हम हिंदू में क्या ओबीसी है, जनरल है, क्या क्या है, ठीक। अब यहाँ पे जब बड़ा होता है तब उसका कास्ट का ऑर्गेनाइजेशन होता है। वैसे यहाँ पे भी आपको देखने के लिए मिलेगा जो कास्ट एंड क्लासेस होते हैं, जब वो काफी बड़ा होता है एडल्ट सिस्टम चला तब देखने मिलते हैं। और जो कॉलोनी होते हैं उनमें इंक्लूड होते हैं क्या, वर्कर होंगे और रिप्रोडक्टिव एंड हमारे पास रिप्रोडक्टिव और टर्मिट्स पाए जाते हैं और सोल्डर टर्मिट्स भी पाए जाते हैं। यानी क्या, सोल्डर टर्मिट्स भी आपको मिल जाएंगे। सोल्जर्स जितने भी होंगे सब इसी जगह आपको दिखाई देंगे। तो आपको ये पता हो जाएगा स्टूडेंट्स कि आखिरकार जो कॉलोनी बनते हैं उसमें तीन टाइप के लोग हैं, जैसे हमारे में ओबीसी, जनरल, एसटी, एससी है, वैसे यहाँ पे भी वर्कर और हमारे नॉर्मल, अ, रिप्रोडक्टिव हो जाएंगे एंड नॉर्मल हमारे सोल्डर हो जाएंगे। ये तीनों टाइप आपको दिखाई देंगे। तो सबसे पहले हमको किसको पढ़ना है भाई साहब, वर्कर को पढ़ लेना है। जो काम धंधा पे लगे हैं पहले उनके बारे में जानना तो बड़ा जरूरी पड़ता है ना। पहले हम काम धंधा वाले लोगों को पढ़ते हैं, यानी वर्कर, श्रमिक मक्खी बोलते, सॉरी, सॉरी श्रमिक दीमक बोलते हैं। कैसे इनको बोलते हैं, श्रमिक दीमक, ठीक, ऐसे हम लोग बोलेंगे। देखो बड़ा मोटा चल रहा है, नहीं दिख रहा होगा सही से, इसको ऐसे कर लो, ठीक। अब यहाँ पे हमारे पास क्या हो जाएगा, अब यहाँ पे बोलना क्या बोलता है, most of the young termites insect develop into worker termite, यानी जितने भी भैया युवा लोग होते हैं, युवा दीमक जितने भी होते हैं, यानी इसमें अधिकांश जो युवा दीमक होते हैं, युवा यानी एडल्ट होते हैं, वो इसी में आते हैं। यानी काम कब तक कराया जाए, सरकार आपसे कितने कराती है, जब तक आप बावन साल मतलब बासठ साल के नहीं हो जाते तब तक आपको कराए, काम कराएगी, उसके बाद हटा देगी। यानी जो वर्कर्स होते हैं वो स्पेशली जो इतने भी, अ, कह सकते हो एडल्ट लोग होते हैं, युवा जोश होती है, जैसे मिलिट्री वाले लोग होते हैं नहीं, एकदम भर भर के हाउ जोश हाउ जोश वो लोग करते हैं, वैसे ही यहाँ पे जितने भी एडल्ट होंगे उनको लगा देंगे हम लोग काम पे, ठीक, उनको काम पे लगा देते हैं। और जैसे ही भैया काम पे लगाते हैं, और एक कॉलोनियों में जो दीमक होते हैं उनकी सबसे बड़ी जो संख्या होती है, यानी सबसे लार्जेस्ट संख्या जो होती है वो वर्कर की ही होती है, यानी वर्कर termite की ही सबसे बड़ी संख्या देखने के लिए मिल जाती है। अब ध्यान देना, अब यहां मिलते हैं ये सफेद पीले कलर के, कैसे दिखाई देंगे, ये सफेद पीले कलर के मलाईदार दिखाई देते हैं, ठीक, सफेद पीले कलर के आपको देखो यहाँ पे येलो कैसे appear to be yellow white and creamy white in colour, यानी क्रीमी व्हाइट होता है या फिर इनका येलो व्हाइट कलर होगा इनकी बॉडी का। और ये लार्जेस्ट टर्मिट का टर्मिट termite होते हैं कॉलोनी की, यानी सबसे ज्यादा termite की जो नंबर होती है वो वर्करों की होती है। और ये कैसे होंगे, यहाँ पे येलो विस व्हाइट होते हैं या फिर क्रीमी व्हाइट होते हैं।
अब इतना ही नहीं, आगे बढ़ते हैं, जो हमारे पास वर्कर termites हैं, ठीक, क्या जो हमारे पास वर्कर termites होते हैं वो स्पेशली क्या बोल रहा है भैया, जो श्रमिक मक्खियां होती हैं कि उनकी जो आंखें होती हैं उनसे वो देख नहीं सकता। क्या आंखें होती हैं उनसे वो देख नहीं सकता, उनके जो आंखें, ठीक, कैसा have not eyes and wing, यानी भैया आंखें जो होती है वो भी नहीं होती और पंखे भी नहीं होते, पंख भी नहीं पाया जाता है। और ये थोड़े से लार्ज देन निम्फ, कैसे एंड और लार्जर देन लिम्फ, यानी जो निम्फ होते हैं उनसे थोड़े से बड़े होते हैं, माने निम्फ से निम्फ छोटा होगा, ये बड़े होंगे। आगे बोलता है on, in a few species, यानी इनके जो अलग अलग कुछ स्पीसीज हैं, ठीक, उनमें जो श्रमिक एकमात्र दीमक है जो स्वतंत्र रूप से भोजन कर सकता है, यानी इनके जो स्पीसीज होते हैं वो दीमक के वो स्वतंत्र रूप से भोजन कर सकते हैं, बाकी कोई भी स्पीसीज ठीक से भोजन नहीं करता, बाहर से कोई, यानी श्रमिक जो होते हैं वही बाहर से भोजन लाते हैं तब देते हैं, तब लोग खाते हैं। यानी श्रमिक भोजन नहीं देगा तो हम लोग मतलब बाकी जो दीमक होंगे वो नहीं खाएगा। जैसे किसान यदि भोजन नहीं, अनाज नहीं देगा तो बाकी लोग नहीं खाएंगे। जो किसान होता है वो फ्री फूडिंग करता है, जितना मन करे उतना खाए, जितना मन करे उतना बेचे, हम नहीं बेचेंगे, ठीक। अब देखो आगे बढ़ते हैं, दूसरा हमारे पास क्या है, दूसरा पाम सैनिक दीमक। भैया सैनिक दीमक क्या है, इनको देखा जाए तो सैनिक दीमक क्या कह रहा है कि जो सैनिक दीमक, दीमक होते हैं, ठीक, वो आफ्टर यानी जो श्रमिक दीमक होते हैं वो हमारे सॉरी सैनिक जो दीमक होते हैं वो श्रमिक दीमक के बाद आते हैं, क्योंकि दीमकों की दूसरी सबसे बड़ी जो कॉलोनी होती है, सबसे बड़ा नंबर जो होता है वो किसका होता है, वो इन्हीं सैनिकों का होता है। यानी सबसे ज्यादा श्रमिक होंगे, उसके बाद किसका पाया जाता है, आ, सैनिकों का पाया जाता है। अब जो सैनिक होते हैं, ठीक, वो सक्षम होते हैं किसी को भी हिट करने के लिए, ये बचाव करते हैं, ठीक, ये आपके जो घर होते हैं, टीले होते हैं, उनकी सुरक्षा करते हैं कि बाहर से कोई दीमक मतलब वो नहीं आए, वो पूरे पूरे टीले को सुरक्षा करेंगे। और ये कह सकते हो कि सैनिक जो दीमक में स्पेशली मुखपात्र होता है वो विशेष रूप से बड़ा होता है, यानी बाउत का जो इसके मंडूबल होता है, ठीक, ये जो मंडूबल होता है वो काफी बड़ा होता है, जिससे वो किसी मतलब बड़ा आकार का डिजाइन होता है और वो किसी से सुरक्षा करने के लिए एक वेपन की तरह, एक हथियार की तरह काम करता है। ये लाइन आपको याद रहे, कैसे हथियार की तरह काम करने लगता है। और कभी-कभी, और जो श्रमिक मक्खी होता है, ध्यान देना, श्रमिक मक्खी भी अंधे होते हैं। कैसे? श्रमिक मक्खी भी अंधे होते हैं और इन ये बांझ होते हैं, मतलब ये रिप्रोडक्शन नहीं कर सकते। कैसे रिप्रोडक्शन नहीं कर सकते? ये केवल बांझ होते हैं, ये लाइन याद रखना। और इनके साथ साथ हमको ये देखना पड़ेगा कि ये तो बांझ है, झगड़ा वगड़ा नहीं करेंगे, मतलब झगड़ा करने के लिए इनको बनाया जाता है स्पेशली।
और ये चीज ध्यान रखना, जो ये दुश्मनों से बचने के लिए और उनसे सामना करने के लिए, ठीक, एक नोजल यानी अपने जो नोजल होता है आगे की तरफ, जो थूथा थूथना कहते हैं, अपने नोजल से एक विषैला पदार्थ का सिक्रेशन करते हैं। क्या करते हैं? विषैला पदार्थ का सिक्रेशन करते हैं। अब ये जो विषैला पदार्थ होता है, क्या ये जो विषैला पदार्थ होता है ये हमारे दीमक यानी जो सोल्जर दीमक हैं, ठीक, इनसे पदार्थ छोड़ते हैं और सोल्जर दीमक जितने भी होते हैं वो सक्रिय रूप से उन पदार्थों को छोड़ते हैं और छोड़ने के बाद अपनी सुरक्षा करते हैं और वहां से भाग जाते हैं। अब बोलोगे सर उनके अखियां तो है नहीं है, कैसे देखते हैं कि कौन आ रहा है? तो उनके अंदर फेरोमोन का सिक्रेशन हुआ रहता है जो अलग स्पीसीज को दूसरे स्पीसीज को पहचान पाते हैं, महसूस कर पाते हैं कि ये कौन सा स्पीसीज आ रहा है, क्योंकि ये बायोलॉजिकली स्टिमुलाई यानी एक्टिव के फॉर्म में होते हैं। ये लाइन आपको पता होना चाहिए। अब बात करते हैं यहाँ पे हमारे रिप्रोडक्टिव अलर्ट। यहाँ पे रिप्रोडक्टिव अलर्ट की बात करें, जो termites होते हैं, क्या जो termites होते हैं, ठीक, वो कॉलोनी के फॉर्म में तो रहबे करेंगे, क्या कॉलोनी के फॉर्म में तो रहते हैं, ठीक। अब ये कॉलोनी के फॉर्म में तो रहता है, लेकिन यहाँ पे केवल जो किंग होता है, राजा होता है, और जो रानी termites होती है, केवल वही रिप्रोडक्शन कर सकते हैं। क्या जो रिप्रोडक्शन करने की स्टेबिलिटी है वो राजे और राजा और रानी के पास होता है, बाकी लोग कोई भी रिप्रोडक्शन नहीं कर सकता है। अब जो हमारे पास कह सकते हो कि जो हमारे जनन यानी रिप्रोडक्टिव यहाँ पे एल्टेस होते हैं, क्या रिप्रोडक्टिव एल्टेस होते हैं, ठीक, this appear to be golden to dark brown. कैसे golden to dark brown are H are also known as the, हमको क्या बोलेंगे इसको, स्वारम्स, क्या बोलते हैं, स्वामरस बोलते हैं, ठीक। तो यहाँ पे हमको कहीं ना कहीं क्या दिखेगा कि ये जितने भी हमारे रिप्रोडक्टिव अल्टेस होते हैं वो स्पेशली गोल्डन होते हैं, गोल्डन कलर के होंगे और यहाँ पे डार्क ब्राउन कलर के दिखाई देते हैं। तो ध्यान देना, और प्रजातियां जो लाल भूरे कलर की दिखाई देती हैं, लेकिन नहीं, ये प्रजातियां कैसे होती हैं, ये केवल गहरे भूरे कलर की होती हैं, लेकिन जो अन्य प्रजातियां होती हैं वो लाल भूरे रंग की होती हैं, ठीक। और ये ध्यान देना, जितने भी यहाँ पे आ, क्या बोल रहा है, अलेटस, अलेटस होते हैं, अलेटस सैनिक व मतलब जितने भी सोल्जर्स हैं और जितने भी हमारे वर्कर्स हैं उनसे थोड़े बड़े होते हैं। कैसे होते हैं, बड़े होते हैं। ये लाइन आप याद रखना, ठीक। बोलता है ना डार्क ब्राउन कलर, जितने भी हमारे एल्टेस होते हैं वो कैसे होते हैं, डार्क ब्राउन कलर के होते हैं। जो बाकी जो अदर स्पीसीज होते हैं वो कैसे होते हैं, रेडिश ब्राउन होते हैं, ठीक। यदि साइज की बात करेंगे यहाँ पे अल्टेस और बिगनर यानी बिगर होगा, कैसे होगा, बिगर होगा, बिगर पाया जाएगा किससे, then और जितने भी सोल्जर्स होंगे और जितने भी वर्कर्स होंगे उनसे बड़ी मात्रा में, मतलब बड़ी होगा, ठीक। यहाँ पे किंग मतलब राजा और रानी की बात कर लिया जाए, इसकी बात कर लिया जाए, राजा और रानी की बात कर लिया जाए। जब राजा और रानी की बात हम लोग करते हैं तो भैया जो हमारे पास मेल और यहाँ पे क्या बोलता है, यहाँ पे दो पार्ट दिखाई देगा, एक मेल यानी एक मेल जो राजा होता है, नर जो होता है, मेल होता है, जो रिप्रोडक्टिव यानी जब भी कभी भी वो कापुलेशन करता है, संभोग करता है, वो समाप्त कर देता है, यानी वो मर जाता है। राजा दीमक उसी को बोलते हैं। यानी एक राजा दीमक एक बार बनने के बाद उसका आकार नहीं बदलता है, वो खत्म हो जाएगा। ठीक ठीक। और ध्यान देना, जो हमारे पास मेल और अल्टेस होता है वो specially how is the finish moulting is called a raw a king uh, termite. A king termite does not does not change in size after become beginning क्या, हाँ बिकिंग बिकमिंग, ठीक, becoming the king of a colony, यानी जो कॉलोनी होती है उसके अंदर वो कभी भी अपनी आकार नहीं बदल सकता है, वो एक बार पूरा खत्म हो गया तो हो गया। लेकिन जो क्यून होती है ओवर टाइम, मतलब क्यून हमेशा समय के साथ जो रानी मक्खी होती है, रानी दीमक जो होती है और राजा दीमक होते हैं, वो काफी बड़े हो जाते हैं। कैसे होते हैं? काफी बड़े हो जाते हैं। और रिप्रोडक्शन के पहले जैसे होंगे काफी बड़े हो जाएंगे राजा रानी। लेकिन बोल रहा है यहां से फॉर्मेयर रिप्रोडक्टिव अल्टेस, क्या अल्टेस और कॉल्ड क्यून टर्मिन, यानी ये देखा जाता है कि भैया हमारे पास जब रिप्रोडक्शन होगा, क्या होगा, जब रिप्रोडक्शन होगा उसके पहले हम लोग कह सकते हो कि ये जो दीमक होती है वो काफ़ी बड़ी होने लगती है, काफ़ी बड़ी होती है, ठीक। और इनकी जो ओवरीज होती हैं, ओवरीज ऑफ क्यून टर्मिट, क्या बोल रहा है यहाँ पे, दीमक यानी राजा, मतलब क्या बोलते हैं, राजा रानी, हाँ रानी जो होगी, सॉरी रानी जो होती है, रानी दीमक का जो अंडाशय होता है वो काफी बड़ा हो जाता है। कैसा? बड़ा होने लगता है। और लगातार यही रीजन, अंडाशय बड़ा यानी जो हमारा ओवरीज है क्यून की, ठीक, वो काफी डेवलप होता है, कंटिन्यूसली डेवलप होता है और ग्रो करता है ऑर्डर के फॉर्म में। ग्रो ग्रो ऑर्डर मतलब लगातार बढ़ रहा होता है और लगातार बढ़ने के कारण जो रानी दीमक होती है वो काफी बड़ी हो जाती है और वो बड़ी संख्या में भी अंडे को देती है। और इसी वजह से उसका जो पेट होता है ना, ठीक, जो उसका एब्डोमेन पार्ट होता है, क्या, जो एब्डोमेन पार्ट होता है वो आल्सो बड़ा होता है विथ टाइम, यानी जैसे जैसे वो एग देती है, रिप्रोडक्शन करती है, वैसे ही वैसे वो क्या होगा, बड़ा होता जाएगा। यानी रिप्रोडक्शन आज हुआ, आज उनके अंदर फर्टिलाइजेशन हुआ, एग बन गया तो उसकी बॉडी बड़ी हो गई, पेट बड़ा हो गया, ठीक, एब्डोमेन बड़ा हो गया, वो जब अंडे बाहर निकल गए तो पिचक के छोटा हो गया, फिर बड़ा हो गया, फिर छोटा हो गया, ऐसे वो प्रोसेस चलता रहता है। अब स्क्रीनशॉट करना चाहते हैं तो कर लीजिए, यदि मेरा नोट्स बना रहे तो बना लीजिए, ठीक। अब बात करते हैं कॉस्ट की। क्या बात करते हैं? कॉस्ट की। अब देखो हम कॉस्ट की तो बात कर ही लेंगे भैया, कॉस्ट में क्या क्या होता है पहले बात करते हैं निम्फ की। किसकी बात करते हैं?
निम्फ की। कास्ट में सबसे फेवरेबल हमारा है निम्फ। निम्फ क्या है? जब हमारा दीमक का अंडा फूटता है, क्या यहाँ पे हमारा जब हिचिंग, हिचिंग होता है, क्या हिचिंग कंडीशंस होते हैं, ठीक, when termites egg hitching, यानी जब हमारे पास दीमक का अंडा फूटता है, अब इसको देखते रहना मैं बोल रहा हूं वैसे, ठीक, जब दीमक का अंडा फूटता है तो उसमें से पीले कलर की एक छोटा सा निम्फ निकलता है जो सक्षम होता है, अब मतलब सक्षम होता है चलने के लिए, लेकिन काफ़ी कमज़ोर होता है, वो जीवित रहता है और वो खाने पीने के लिए जो दूसरे termite termites होते हैं, उनके जो दूसरे दीमक होते हैं उनके ऊपर निर्भर होता है। यानी भैया ये क्या करेगा, ये काफ़ी छोटा होता है और वो अपने आप को सर्वाइव करने के लिए जो दूसरे कॉलोनी के अंदर जो दूसरे हमारे, आ, दीमक होते हैं उनके ऊपर वो क्या कहते हैं, वो सु-, निर्भर होता है कि हमको खाना पीना उसी जगह से मिलेगा, यानी ये खाना पीना नहीं बना सकता, काफ़ी कमज़ोर होता है। अब ध्यान देना, वयस्क दीमक की तरह, क्या वयस्क दीमक की तरह जो होता है, जब हमारा निम्फ कुछ समय ले लेता है, बोलता है ना like adult, uh, termite nymph feed on cellulose, ठीक, derive from wood and plants material, ठीक। अब यहाँ से क्या होता है कि जैसे जैसे हमारे पास दीमक होता है, क्या दीमक होता है, वो वयस्क दीमक की तरफ निम्फ भी लकड़ी और प्लांट सामग्री से प्राप्त सेलुलोज पर, ठीक, फीड करने लगता है, यानी खाने लगता है, और उनके लिए खुद न, उनके लिए उनके पास खुद के जो खिलौने की तरह कोई तरीका नहीं होता, मतलब ये कह सकते हो कि उनका खाने का जो पूरा लकड़ी और प्लांट जो है उनके पास तो वो चला गया, वो वहां से फीडिंग तो करेगा लेकिन वो सही तरीके से खा नहीं पाएगा। क्या करेगा, वो सही तरीके से खा नहीं पाएगा। उसके पीछे रीजन है क्योंकि वहां पे जो फीडिंग की मैकेनिज्म है वो उनके अंदर डेवलप नहीं होती। वो चाहता है, जैसे छोटा बच्चा ना खाने के लिए करता है लेकिन खा नहीं पाता, वैसे ये है कि खुद को खिलाने का कोई तरीका उनको पता नहीं होता कि कैसे खाया जाएगा, लेकिन वो खाने का प्रयास पूरा करते हैं। लेकिन जैसे जैसे युवा जो होती है वो कॉलोनी में जो परिपक्व दीमक होते हैं, यानी जो दीमक अलग-अलग हमारे दीमक हैं, वो निम्फ को खिलाने, वो उसकी देखभाल करने के लिए लगाए जाते हैं। खासकर जो वर्कर होते हैं वही निम्फ को खिलाते पिलाते हैं। और हमारे पास जिम्मेदार कॉलोनी का राजा पर आती है कि यानी जो क्यून, आ, किंग होता है वो पता करता है कि हमारे निम्फ के नंबर कितने हैं, उनका देखभाल हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ये पूरा कौन करता है, राजा करता है। और एक बार पर्याप्त, क्या एक बार पर्याप्त जो हमारे निम्फ होते हैं वो कार्यकर्ता जो दीमक होते हैं वहां पे वो परिपक्व हो जाते हैं और हमारे पास जो नए श्रमिक होते हैं उनको लगाया जाता है इनके काम के ऊपर कि भैया लो तुम अभी अभी श्रमिक बने हो, तुम निम्फ की सुरक्षा करो और इनकी देखभाल करो। ये चीज़ ध्यान देना। उसके बाद हम लोग देखते हैं कि हमारे जो, आ, निम्फ होते हैं, क्या निम्फ दीमक होते हैं, निम्फ दीमक अप्रत्यक्ष रूप से हानिकारक होते हैं। कैसे होते हैं? और इनडायरेक्ट डेंजर, यानी अप्रत्यक्ष रूप से कैसे होते हैं, हानिकारक होते हैं। ये सीधा चारा नहीं खाता, क्या सीधा चारा ये नहीं खाता, लेकिन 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 जो इनको खिलाने वाले लोग होते हैं, क्योंकि इनकी नंबर ज़्यादा होती है, तो इनको खिलाने वाले जो लोग होते हैं वो डायरेक्टली किसी भी मटेरियल पे क्या करते हैं, लगे होते हैं, वहाँ से मटेरियल एब्जॉर्ब करते हैं, उसके बाद वहाँ से वो न्यूट्रिशन लेकर इस निम्फ दीमक को देते रहेंगे। ये लाइन आप याद रखिएगा, ठीक। अब हमारे पास आता है वर्कर। वर्कर में देखते हैं क्या, जस्ट लाइक यहाँ पे लाइक एनी ह्यूमन और सोसाइटी, यानी जो हमारे अदर अलग अलग सोसाइटी ह्यूमन की सोसाइटी है, उस सोसाइटी के जैसा भी यहाँ पे सोसाइटी देखने के लिए मिल जाता है। कैसे, उस सोसाइटी के अलावा भी यहाँ पे सोसाइटी देखने को मिल जाता है। कैसा सोसाइटी होगा भैया, देखना भी पड़ेगा हमको कैसा सोसाइटी है। जैसे हमने देखा जो श्रमिक दीमक होता है, <coughs> जो श्रमिक दीमक होता है वो कॉलोनी का ऋण होता है, यानी ऋण मतलब बैकबोन की बात कर रहा है। कैसा <coughs> बैकबोन होता है, ठीक, बैकबोन ऑफ termites कॉलोनी, यानी हमारे पास जो दीमक की कॉलोनी होती है, जो श्रमिक होता है उसका बैकबोन होता है और सबसे नंबर भी इसी का होता है और सारा काम धाम सब इसी का होता है। यानी जो सभ्यता को चालू रखना, प्रतिदिन उसको देखना, चलना फिरना, जैसे जितने भी वर्क नौकरी करने वाले इंडिया में लोग हैं वो काम करना बंद कर दे, सारा व्यवस्था अस्त व्यस्त हो जाएगा। यानी सभ्यता को चलाने के लिए जो हमारे नौकरी वाले जॉब वाले लोग हैं वो काम करते हैं, यदि जॉब वाले लोग काम करना छोड़ दें तो काफ़ी प्रॉब्लम आ सकती है। लोगों को इतना प्रॉब्लम आएगी कि लोग सही तरीके से काम करना नहीं पसंद करेंगे, क्योंकि श्रमिक ही काम नहीं करेंगे तो बाकी लोग क्या करेंगे। अब बात करते हैं श्रमिक की काम क्या होती है। जो श्रमिक मक्खी होता है उसका काम क्या होता है, उसका काम होता है निर्माण करना। क्या करना होता है, निर्माण करना, खाद्य पदार्थों को लाना। क्या यहाँ पे देखना ऊपर कहीं लिखा होगा, ठीक, जो वर्कर्स होते हैं वो क्या क्या करते हैं यहाँ पे, ठीक, कंस्ट्रक्शंस करेंगे, वर्कर्स करेंगे और फूड मैन्युफैक्चरिंग करेंगे, ठीक, क्या करेंगे, फूड मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, वो निर्माण करेंगे। एंड उनके साथ साथ उनका जो पूरा पूरा जिसको बोलते हैं, और यहाँ पे बेबी सिस्टर्स, यानी जो बेबी सिस्टर्स होते हैं उसकी भी हेल्प वो करते रहते हैं। और सभी प्रकार के या सभी एक में लुढ़क, आ, क्या लुढ़क, लुढ़क कहते हैं, लुढ़क गए होते हैं, यानी एक में सब मिलाकर आपस में लुढ़काते हुए इनके पार्ट से दूसरे पार्ट तक वो ले जाते हैं। और जो दीमक होते हैं, जो कार्यकर्ता दीमक होते हैं, वो चारा यानी फूड की बात करें, जो वर्कर्स होते हैं रिस्पॉन्सिबल होते हैं किसको, स्पेशली फूड स्टोरिंग के लिए, किसके लिए, फूड स्टोरिंग के लिए, फॉर गैंगिंग के लिए, एंड यहाँ पे बिल्डिंग और यहाँ पे टर्मिनल जो होता है उनके लिए कि जितने भी हमारे और टीले बनेंगे, क्या बनेंगे, जितने भी हमारे टीले बनते हैं उनको बनाने के लिए, सुरंग जो होती है एक, एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए उनको बनाने के लिए, नेस्ट यानी घोंसला बनाने के लिए, भैया कई काम करते हैं। फूड बनाएगा, फूड को ले आएगा, बिल्डिंग निर्माण करेगा, टर्मिनल बनाएगा, क्या बनाएगा, टर्मिनल बनाएगा, ठीक, या जिसको टनल कहते हैं, टनल का फॉर्मेशन करेगा, एक स्थान से दूसरे नाली बनाएगा, उसी के अंदर वो जाएगा घुस के सुरंग बना के, और उसके अंदर क्या करेगा, मेंटेनिंग करेगा, नेस्ट का नहीं घोंसला का भी निर्माण करता है। और इसके साथ साथ किससे बनाएगा, वो अलग अलग पार्ट से बनाता है, cellulose from wood, leaf litter, soil और जो आ, हमारे पास एनिमल के ड्रग होते हैं उनसे वो फॉर्मेशन कर रहा होता है। यानी कुल मिला जुला के ढेर सारे सेलुलोज जो मटेरियल्स होते हैं उसी से वो कहीं ना कहीं फॉर्मेशन कर रहा होता है। जानवरों का गोबर होता है उससे भी वो कहीं ना कहीं अलग आता है, ठीक। अब यह ध्यान देना, यहाँ पे जो कार्यकर्ता मतलब जो हमारे पास वर्कर होते हैं, वर्कर तब कॉलोनी के जो निम्फ होते हैं और जो श्रमिक दीमक होते हैं उनको इकट्ठा किए गए जो हमारे पास सेलुलोज मटेरियल होता है उनके लिए यहाँ पे ट्रैफोलैरिंक्स, नाम याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक, इधर ही कहीं होगा, कहाँ गया भाई हमारे पास, क्या गया, हाँ यहाँ पे गया, ठीक, कॉल्ड यानी जो हमारे दीमक वर्कर्स एंड अलग जो प्रोसेस है उनको हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पे ट्रोफो, क्या बोलते हैं इसको याद रखना, ट्रोफोलैरिक्स। तो ट्रोफोलैरिक्स जो होता है वही दिया जाता है खाने के लिए, यानी जो हमारे वर्कर्स होते हैं वो निम्फ और क्या, निम्फ और जो हमारे सोल्जर्स हैं उनको खाने के लिए स्पेशली यहाँ बोल रहा है ट्रैफोलैरिंक्स नाम का एक केमिकल देते हैं। क्या करते हैं, केमिकल देते हैं, और ये केमिकल सेलुलोज का बना होता है और जो खुद को नहीं खिला सकते, मतलब भैया इनके साथ वो ऑर्डर नहीं होता कि भैया जैसे बैंक का अधिकारी है, बैंक सबको पैसा देगा लेकिन अपने अधिकारी के लिए कुछ भी पैसा वैसा निकाल के नहीं रखता है, वो टोटली वहाँ पे अपने लिए ही काम करता है, ठीक। काफ़ी लंबा क्लास हो गया। अब एक चीज़ ध्यान रखना, बाकी चीज़ तो आपके लिए यहाँ पे है। अब जो हमारे सैनिक दीमक होते हैं, ठीक, कॉलोनी के जो निम्फ होते हैं और जो सैनिक दीमक होते हैं, ठीक, वो आपस में क्या करते हैं, मिलते हैं, ठीक, और उनकी जो लिंग होती है, क्या होती है, लिंग होती है, उनमें कोई मतलब सेक्सुअल जो कंडीशंस होते हैं, कैसे सेक्सुअल कंडीशंस होते हैं, सेक्सुअल कंडीशंस में can be, देखो यहाँ बोल रहा है worker termites can be male and female, ठीक। अब देखो स्टूडेंट्स, जब जैसे हम आगे बढ़ते हैं तो वहाँ पे एक चीज़ देखा जाता है कि हालांकि यहाँ पे हमको देखते हैं कि जो वर्कर्स होते हैं वो अलग-अलग वर्कर्स में भी अलग-अलग जॉब के हिसाब से, उनके काम के हिसाब से कुछ लोग टनल बना रहे हैं, कुछ लोग फूड फॉर्मेशन कर रहे हैं, कुछ लोग फूड की मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, कुछ लोग फूड को ला रहे हैं, कुछ लोग नेस्ट का फॉर्मेशन कर रहे हैं, यानी अलग-अलग लोग अलग-अलग तरीके से पूरे के पूरे जॉब कंडीशंस में लगे होते हैं। उनकी अलग-अलग क्राइटेरिया होती है, क्या होती है, अलग-अलग क्राइटेरिया होती है, और इन क्राइटेरिया में सारे सारे जितने भी एनिमल्स होते हैं, ठीक, वो जो श्रमिक होते हैं वो नर और मादा हो सकते हैं, लेकिन दोनों कैसे होते हैं, बांझ होते हैं। कैसे होते हैं, बांझ होते हैं, यानी बच्चे पैदा करने का कोई भी उनमें चांस नहीं होता, वो चाइल्ड डेवलप नहीं कर सकते, यानी एक का फॉर्मेशन नहीं कर सकते, ठीक। आगे देखा जाए तो स्पेशली बोलते हैं कि अधिकांश जो श्रमिक होता है, कैसा, अधिकांश जो श्रमिक होते हैं, जैसे जितने भी हमारे वर्कर्स होते हैं, ठीक, वो वन से टू ईयर तक जिंदा रहते हैं। कितने, वन से टू ईयर तक जिंदा रहते हैं, काफ़ी जल्दी मर जाते हैं। यानी सभी भी जो कर्मचारी, इसके साथ साथ जितने भी हमारे कर्मचारी होते हैं वो कैसे होते हैं, ब्लाइंड होते हैं, यानी अंधे होते हैं। ये चीज़ ध्यान देना, मैंने पहले बताया था कि जितने भी वर्कर्स होते हैं कैसे होते हैं, अंधे होते हैं। और इनमें, इनमें बोलते हैं निविगेट, क्या बोलते हैं इसको, निविगेट। निविगेट या अंटीने का, केवल इनमें अपने अंटीने का प्रयोग करने की ही आदत होती है। केवल आगे पाए जाने वाले अंटीने से जो हमारे पास सेंस ऑर्गन जैसा बिहेव कर रहा है और जो उनका मंडूबल है उनसे वो सुरक्षा करते हैं, मतलब भोजन को लाते हैं, खाते पकड़ते उसी से है, और इनमें कोई अलग से कोई फीचर्स नहीं होता है। ये लाइन आप याद रखेंगे। अब बात करते हैं हम लोग कास्ट। ये आपको कास्ट यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, क्या दिखाई दे रहा होगा, कास्ट दिखाई दे रहा है। कास्ट में आपको देखो ये हमारे पास क्यून है, क्या है, ये रानी है, ठीक, और ये प्राइमरी किंग है, ठीक, ये हमारे पास सोल्जर हैं, ये वर्कर हैं, ठीक, ये हमारा डेवलप सोल्जर है, ये छोटा वाला है, और ये रिप्रोडक्टिव, अ, स्टेज में पाया जाने वाली, यानी रिप्रोडक्शन से पहले जो हमारी, अ, कंडीशंस होती है क्यून की वो है, यानी क्यून पहले ऐसे रहेगी और उसके बाद अंडे देने के बाद, मतलब बच्चे इनमें जब हो जाएंगे, इसका जो एब्डोमेन होता है वो फूल के भारी हो जाएगा। ये हमारा कास्ट होता है, ठीक, इनको हम निम्फ स्टेज बोल सकते हैं। कैसे, निम्फ स्टेज बोल सकते हो। ये कास्ट ऑर्गेनाइजेशन होता है। अब बात करते हैं सोल्जर्स की। सोल्जर्स में एक लाइन बोले, जितने भी श्रमिक, श्रमिक के बाद श्रमिक दीमक के घोंसले का जो निर्माण होता है और उसके रख रखाव होता है, उसके कॉलोनी का निर्माण होता है और बाहर से कोई शिकारी हमला ना कर दे, इसके लिए इनकी उपयोगिता देखी जा-, देखी जाती है। यानी जो श्रमिक मक्खी होते हैं वो, वो तो काम करेंगे नहीं भैया, वो रख रखाव करते हैं और अपने घोंसले का निर्माण करते हैं और कॉलोनी के शिकारियों पे हमला, हमला नॉर्मली कर लेते हैं, लेकिन उनका ज़्यादा उपयोग नहीं होता। ज़्यादा उपयोग के लिए आपको सोल्जर्स चाहिए। सोल्जर्स के जैसे पुलिस वाले हैं, पुलिस वाले क्या करेंगे बेचारे, गाँव की सुरक्षा करेंगे, यही करेंगे ना, लेकिन बाहर से कोई आतंकवादी आ रहा है उसके लिए क्या करना पड़ा, वहां पे फोर्सेस लगे होंगे, तो फोर्सेस वहां पे काम करना स्टार्ट हो जाती है। क्या काम करना वहां पे स्टार्ट कर देती है। तो फोर्सेस के लिए सुरक्षात्मक और अभिभावक की जरूरत होती है, और हमारे जो दीमक होते हैं वो दीमक यही काम करते हैं। यानी सोल्जर्स जितने भी होते हैं, ये सोल्जर्स स्पेशली आपके लिए एक काम करते हैं अभिभावक के रूप में, आपकी सुरक्षा करने के लिए। अब ध्यान देना, जो श्रमिक होते हैं, श्रमिक की तरह भी ये स्पेशली वन से टू ईयर क्या करते हैं, जिंदा रहते हैं, एक से दो साल जिंदा रहेंगे। अब एक से दो सालों तक जिंदा रहते हैं और ये पूरी तरीके से कहते होते हैं मेल एंड फीमेल इनमें भी पाए जाएंगे। क्या मेल एंड फीमेल इनमें भी पाए जाते हैं, ये चीज याद रखना। और मेल एंड फीमेल ये पाए जाते हैं लेकिन ये अंधे होते हैं। कैसे होते हैं भैया, अंधे होते हैं, ये भी अंधे होते हैं, ध्यान देना। मेल एंड फीमेल पाए जाते हैं एंड ये अंधे होते हैं। और ये जो निम्फ होते हैं, निम्फ तीन से चार बार जब बदलता है तब इस स्टेज तक आता है, यानी यहाँ से मॉल्ट जो होता है, निम्फ मॉल्टिंग होती है तीन से चार बार, तब इस स्टेज तक आता है एडल्टहुड तक। नहीं, चाइल्डहुड से लेकर एडल्टहुड कब आएगा? जब निम्फ चार से तीन से चार स्टेज तक बदल जाएगा तब आएगा। अब ध्यान देना, जो श्रमिक होते हैं वो बहुत काफ़ी ज़्यादा स्पेशल कैटेगरी के होते हैं। और एक कॉलोनी कास्ट की बात करें तो केवल कॉलोनी में ये टेन परसेंट इलाके को ही बनाते हैं। किसी एनी कॉलोनी में, यानी कोई भी कॉलोनी रह रही है वहाँ पे दस परसेंट हिस्सा किसका होगा, सोल्जर्स का देखने के लिए मिल जाएगा। सोल्जर्स का मेन उपयोग यानी कि सेल पर्पज क्या होता है, सोल पर्पज की बात करें तो specially defend the colony form, ठीक, इनकी कॉलोनी जो होती है वो डिपेंड करता है कि यहाँ पे जो सुरक्षा होती है, सुरक्षा मेन उद्देश्य उनका होता है दुश्मनों से कॉलोनी की सुरक्षा करना। क्या? दुश्मनों से कॉलोनी की सुरक्षा करना। और आम चींटियों जैसी होती हैं और यहाँ से कोई भी अनसुना हमला ना हो जाए, क्या हमला ना हो जाए, इनसे ये सुरक्षा लगातार करते रहते हैं। तो ये हुआ कास्ट ऑर्गेनाइजेशन कि कैसे होगा हमारा कास्ट का ऑर्गेनाइजेशन। जहां पे बात करते हैं प्रिवेंशन एंड Control की, क्या करते हैं, प्रिवेंशन एंड Control की बात करते हैं। भैया प्रिवेंशन एंड Control कैसे होगा इसके बारे में ध्यान देना होगा, ठीक। तो चलो सबसे पहले बात करते हैं प्रिवेंशन के बारे में। देखो सबसे नंबर फर्स्ट पॉइंट, इतना प्रिवेंशन दिया हूं, इतना नहीं कोई एक दो रख, एक दो याद कर लेना आप, अब बाकी मैं बता दे रहा हूं। अब देखो जो नेस्ट इनका बनता है, क्या इनका जो नेस्ट बनता है, नेस्ट में स्पेशली सल्फर, आर्सेनिक और मिट्टी के तेल यदि हम डालते हैं, क्या नेस्ट को खत्म करने के लिए, ठीक, इसको क्या खत्म करने के लिए हम लोग सल्फर डाल दे, आर्सेनिक डाल दे या फिर केरोसिन ऑयल डाल दे, ये पूरी तरीके से क्या होगा, खत्म हो जाएगा। ये पहला पार्ट हुआ, ठीक। दूसरा हमारे पास जो अलग से बोले, जो हमारे संक्रमित होने वाली जो लकड़ियां आए हैं, लकड़ियां हैं, यानी लकड़ियां कोई खा गया है, उनमें टर्मिट नहीं है या termite नहीं है, वो हटा गया है, तो लकड़ी के उपचार के अंतराल पे जो छेद करके उसके अंदर हम लोग सोडियम फ्लोराइड डाल सकते हैं। क्या डाल सकते हैं, सोडियम फ्लोराइड डाल सकते हो। और ये जो सोडियम फ्लोराइड होता है ये अच्छे तरीके से लकड़ी को अगर लकड़ी के अंदर डालते हैं वहां से दीमक खत्म हो जाएगा। और इसमें कैल्शियम आर्सेनेट भी हम लोग डालते हैं, तो कैल्शियम आर्सेनेट या सोडियम फ्लोराइड को हम लोग डालेंगे तब भी निकल जाएगा। कब? जब कोई लकड़ी को अंदर से खा रहा होगा तब की बात करता है, ठीक, ये चीज रखना। और इनके साथ साथ हम लोग जैसे आगे जो क्यून होती है यानी रानी जो होती है वो अंडे ना दे सके, इसको रोकने के लिए हम लोग क्या करते हैं, क्या अंडे ना दे सके इसके लिए हम लोग क्या करें, अंडे ना दे इसके लिए हम अलग-अलग जो कीटनाशक होते हैं वो अलग-अलग कीटनाशक इनके अंदर हम लोग डाल सकते हैं। यानी जहाँ पे घोंसला रहता है अलग-अलग कीटनाशक हम उनके अंदर डालेंगे तो इंसेक्ट मरने वाले, तो वो जो क्यून होगी, क्यून का मरना बड़ा जरूरी होता है, क्योंकि रानी नहीं मरेगी तो अंडे देती रहेगी, यानी बच्चे उससे निकलते रहेंगे। और नंबर हम फाइव फोर सॉरी फोर की बात करें, अब यहाँ पे नंबर फोर में यदि हम लोग चाहे तो, ठीक, वृक्षारोपण के जब हम गड्ढे खनते हैं, यानी वृक्षारोपण जब हम लोग करते हैं, प्लांटेशन कर रहे होते हैं, तो प्लांटेशन की जो पिट होती है वहां पे हम लोग दो परसेंट, क्या हम लोग दो परसेंट यहाँ पे डाई, क्या बोलते हैं इसको, डाई एल्ड्रिन, डाई एल्ड्रिन हम लोग डाल सकते हैं। डाई एल्ड्रिन जो होता है टू परसेंट डाई एल्ड्रिन डालेंगे तो प्लांटेशन करते समय प्लांट की जो रूट्स होती हैं वहां पे दीमक का कोई भी प्रभाव नहीं आएगा। ये लाइन आप याद रखना। अब उसके बाद हम जैसे ही आगे बढ़ते हैं नंबर फाइव में ये लिखा जाता है कि यदि हम लोग एक परसेंट का डाई एल्ड्रिन का छिड़काव करके जो बाग बगीचे होते हैं, ठीक, जो हमारे बाग बगीचे हैं वहां पे यदि प्लांट्स के ऊपर हमें छिड़काव करते हैं तो वहां पे भी दीमक नहीं लगते हैं। ये लाइन लगा। और फसलों के खेत की बुआई करते हैं तो फसलों की खेत में, मतलब फसलों की जब खेतों में हम बुआई करते हैं वहां पे दस परसेंट बी एच सी क्या बोलता है, जब हम फॉर्मेशन कर रहे होते हैं तो सॉइल के अंदर हम स्पेशली दस परसेंट हम लोग क्या कर सकते हैं, बी एच सी का छिड़काव कर सकते हैं, ठीक। और स्पेशली बीस से पच्चीस किलोग्राम पर हेक्टेयर हम लोग इसको छिड़क भी सकते हैं। कैसे, बीस से पच्चीस किलो पर हेक्टेयर के हिसाब से हम इनको फसलों में छिड़क भी सकते हैं, ठीक। हम इनका इतने हेक्टेयर से छिड़केंगे तब ये बचाव हो सकता है। अब बात करें अगला, हम लोग वुड फाउंडेशन की बात करें। वुड फाउंडेशन जैसे लकड़ी की नींव हो गई, लकड़ी की नींव हो गई। अब हमारे पास लकड़ी की नींव है, कोई यदि कोई आ, खोई है, खोई मतलब है ना ऊख की खोई है, ठीक, और मिट्टी को न छूने वाला, न छूना चाहते तो वहाँ पे हम लोग ज़मीनी स्तर पे लकड़ी के सीमेंट किया जाता है, यानी सीमेंट करके हम ऊपर लकड़ी रखेंगे तो हमारी सुरक्षा हो सकती है। क्या हमारी सुरक्षा हो सकती है। और एक चीज ध्यान देना, यहाँ पे कुछ कीटनाशक जो होते हैं, क्या कुछ, कुछ कीटनाशक द्वारा भी हम लोग उस एरिया को सुरक्षित रख सकते हैं यदि न्यू फॉर्मेशन हो रहा है तब की बात कर रहा हूँ। अब यहाँ पे कुछ ऐसे भी आज लकड़ियाँ आ गई हैं और ऐसे कुछ भी आ, कह सकते हो कि मेडिसिन, मतलब मेडिसिन नहीं, ऐसे भी कुछ भी कीटनाशक या फिर आ, कह सकते हो केमिकल्स आ गए हैं जो एंटी टर्मिट होते हैं। क्या एंटी टर्मिट होते हैं या termite होते हैं? एंटी termite जो होता है ट्रीटमेंट, क्या एंटी termite ट्रीटमेंट भी हम लोग रिसेंट यानी आज के डेज में हम लोग एंटी termite टेक्निक से भी बचाव कर सकते हैं। जैसे कोई घर बन रहा है वहाँ पे एंटी टर्म जो termites और सबस्टांस हैं या केमिकल्स हैं उसके उपयोग से हम लोग बच सकते हैं। ये चीज़ एडवाइस आज हम लोग को देना चाहिए। कब हम लोग जब बिल्डिंग कर रहे होते हैं फाउंडेशन लेवल पे तब की बात कर रहा है। और लास्ट फॉर्मेशन में देखा जाए तो यहाँ से बोलता है क्या है, पेड़ को प्रभावित हिस्से पे यदि पेड़ में कोई भी लग गया है, नया पेड़ है उसमें यदि दीमक लग गया तो उसके हिस्से में हम लोग पेरिस ग्रीन का छिड़काव कर सकते हैं। किसका? पेरिस ग्रीन, ये भी लिखा होगा कहीं, कहाँ गया भाई, हाँ पेरिस ग्रीन का छिड़काव कर सकते हो। अब जो पेरिस ग्रीन का सिक्रेशन हम लोग वहाँ पे स्प्रे कर दें तो वहाँ पे वो खत्म हो जाएगा। और यहाँ पे ट्रंक ऑफ ट्रीज की बात कर रहा है कि ट्रंक ऑफ ट्रीज में हम लोग डीडीटी का भी छिड़काव कर सकते हैं, यानी पेड़ों की जो टहनियाँ होती हैं, तने होते हैं, ठीक, हम उनमें कोरताल या फिर डीडीटी, क्या डीडीटी का भी छिड़काव यानी बांध सकते हैं वहाँ पे और उनसे सुरक्षा पा सकते हैं, ठीक। तो ये रहा आपका पूरा क्लास, एक घंटे के अंदर ये पूरा क्लास खत्म हुआ। तो मिलते हैं, ये पूरा यूनिट आपका खत्म होता है, ठीक, एक हाँ पूरा यूनिट खत्म होता है, केवल आपका मस्कीटो बचा है तो वो कल वाले वीडियो में देख लेते हैं। तब तक के लिए take care, bye bye and जय हिंद।